कि चोवीज गंटे में उडिस्टा के मांसुन एक्टिव रहा है जाता जगाओं पर हल्की से मद्धे वर्षा दर्ज की गई है चार जगाओं पर हैवी रेंफल दर्ज किया गया सबसे अधिक वर्षा उडाला मयूर्बंज दिस्टिक में तिहत्ता दिशनलों दो मिल्ट्र दर्ज किया गया रहा है उसके लाव एक मांसुन ट्रॉफ जो की वीका नहर से चला है और हमारे जासुडा और लो प्रेशर एरिया के सेंटर से होता हुआ इस सेंटर ब्यों बेंगाल तक जाता दर्ज हो रहा है उसका तीसा सिस्टम इस ट्रेश जोन है इन सब सिस्टम के प्रभाव के कान उडिशा में आने वाले अगले पांच दिनों तक हैवी हैवी रेंफॉल और वेरी हैवी रेंफॉल की वी वादिंग दी गई है अरुबात प्रफल कराइस तो डे वन आज के दिन इंटी रिएंवी रिट्यों में ज्यादता स्थानों पर हल्की समय वर्शा होने की संभावना इसलिकार डे टू में अने ब्लम पर होने की सब्सक्राएं जातर जवाओं पर जो कि होने की संब्सक्राइब इस नौर्स और दीशा में अभी हलकी से मद्धवर्शा अनेक स्थानों पर इसे का डे फोर में और भी वाइट स्पैर डिस्टिबूशन रहेगा पूरे उडीसा के ऊपर वाइट स्पैर डिस्टिबूशन रहेगा तो यह लो वादिंग इसमें मयुर्भंज क्योंजर जाजपूर केंदरपरा कट्था जगत सिंग्पूर भेंकनाल अंगुल बून कंदमार कालाहंडी नवपाड़ा नवरंपूर कोरापट इन जिलों में एक दो स्थानव पर हैवी रेनफॉल की येलो वार्निंग दी गई है असे का डे 2 में भी जो आप येलो रिजन देख रहे वहां पर हैवी रेनफॉल की येलो वार्नि दी घृट नवरंपूर कोराप्ट मलकान गिरी जगाँ पर हैवी तुबैरी हैवी रेनफॉल हो सकती है एक दो स्थानव पर और बाकी जो येलो रिजन है वहां पर हैवी रेनफॉल की येलो वार्नि दी गई है डे 4 में भी नोर्थ उडिशा और इन जगाँ पर हैवी रेनफॉल की येलो वार्नि दी गई है और हैवी तुबैरी हैवी रेनफॉल की येलो वार्नि दी गई है